Hello friends, welcome in my YouTube channel Knowledge Point. दोस्तों, जैसे कि हम सभी जानते हैं कि आजकल सभी के पास एंड्रॉइड्स फ़ोन है और फ्रेंड्स उसकी सिक्योरिटी के लिए सभी उसमें fingerprint या फेस अनलॉक डालते हैं। दोस्तों, जैसे कि हम जानते हैं किसी किसी एंड्रॉयड फ़ोन के कुछ समय बाद fingerprint प्रॉपरली वर्क नहीं करते। तो फ्रेंड्स, उसके कुछ कारण हो सकते हैं, उन सभी कारण का सॉल्यूशन आज हम इस वीडियो में जानेंगे और मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपके मोबाइल में अगर fingerprint से रिलेटेड कोई भी इशू है तो उसको इस वीडियो में सॉल्व कर सकूं। तो फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, fingerprint वर्क ना करने के कुछ कारण हो सकते हैं, जिसमें दोस्तों अगर आपके fingerprint में कोई फिजिकल डैमेज हुआ है, वो टूट गया है या फिर मोबाइल गिर गया आपका, तो उसमें आप कुछ भी नहीं कर सकते। उसको एक ही सॉल्यूशन है कि आप उसको रिप्लेसमेंट करा दें। तो फ्रेंड्स, ऑनलाइन भी आप उसका पैड परचेज़ कर सकते हैं और उसके सर्विस सेंटर पर जाके भी आप उस मोबाइल का fingerprint परचेज़ कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, दूसरे कुछ कारण होते हैं, जैसे कि पानी के द्वारा fingerprint, अगर मोबाइल पानी बार गीला हो जाए तो उसका fingerprint वर्क नहीं करता। हम गीले हाथ से fingerprint टच कर लेते हैं पैड को तो वो वर्क नहीं करता, या खाते खाते हम उसमें मोबाइल चलाते हैं तो ऑयल के कारण भी fingerprint वर्क नहीं करता। और कुछ ऑटोमेटिक चलते चलते ऑटोमेटिक बंद हो जाता है तो उस कारण से भी fingerprint हमारा काम नहीं करता। और एक कारण और है, उसमें सॉफ्टवेयर प्रॉब्लम हो। तो, तो दोस्तों, इन सभी कारणों का सॉल्यूशन हम इस वीडियो में जानते हैं। तो फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, इन सभी कारणों का सॉल्यूशन वन बाय वन मैं आपको बताता हूँ। जैसे कि दोस्तों, अगर आप बारिश में गीले हो जाते हैं, जैसे बारिश के मौसम में आपका फ़ोन गीला हो जाए और आप उसको गीले हाथ से टच कर दें फिंगर पैड को, तो आपका मोबाइल फिंगर पैड जो आप तो फ्रेंड्स आपके मोबाइल का जो fingerprint पैड है वो वर्क नहीं करता। तो फ्रेंड्स, इसका सॉल्यूशन ये है कि आप अपने मोबाइल को चावल के बॉक्स में डाल दें, जो भी आपके यहाँ जहाँ आप चावल स्टोर करते हैं, दो तीन घंटे के लिए आप उसको चावल के बॉक्स में डाल के रखें और उसके बाद आप चलाएंगे तो आपका fingerprint प्रॉपरली वर्क करेगा। ये मैंने बहुत बार ये एक्सपेरिमेंट करके देखा है, आप भी इसको कीजिए। और फ्रेंड्स, दूसरा कारण है ऑयल। अगर ऑयल की वजह से आपका फ़ोन का जो fingerprint पैड है वर्क नहीं कर रहा, तो उसका सॉल्यूशन ये है कि आप आपके मोबाइल का जो पैड है उसको हीट दीजिए। फ्रेंड्स, हीट के लिए आप दूसरे मोबाइल का फ्लैश लाइट यूज़ कर सकते हैं, या आप एक बल्ब के नीचे उसको कुछ समय के लिए रख दें, आधे एक घंटे के लिए। और फ्रेंड्स, इससे आपका जो fingerprint पैड है मोबाइल का ऑटोमेटिक वर्क करने लगेगा। और फ्रेंड्स, कभी-कभी ऑटोमेटिक चलते चलते फो-, जो फ़ोन है हमारा उसका जो fingerprint है वर्क नहीं करता। तो फ्रेंड्स, उसके लिए सॉल्यूशन ये है, वो सॉफ्टवेयर प्रॉब्लम है या कुछ सेटिंग के लिए, तो वो मैं आपको बता देता हूँ। आपको आपके मोबाइल पर सेटिंग को ओपन कर लेना है। आप जिस भी कंपनी का मोबाइल चला रहे हैं या आप एम आई का चला रहे हैं, तो मैं एम आई पे बता देता हूँ। अबाउट, अबाउट फ़ोन पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप अबाउट फ़ोन पर क्लिक करेंगे तो उस पर एक ऑप्शन आता है M I U I version, उस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप करेंगे तो ये ऑप्शन आ गया, डेवलपर ऑप्शन इज़ ऑन, इसको आपको देख लेना है। आपकी जो एडिशनल सेटिंग है उस पर क्लिक करके और आप नीचे करेंगे तो ये आपका डेवलपर ऑप्शन जो वो है ऑन हो गया। इसको आपको क्लिक कर देना है और अगर ये ऑन है तो इसको आपको ऑफ कर। मेन प्रॉब्लम अगर ऑटोमेटिक आपका जो फिंगरप्रिंट बंद हुआ है तो वो इसी कारण से होता है, तो इसको आपको ऑन ऑफ करके रखना है। ऑफ आपने कर दिया, देन आपको बैक कर देना है, बैक जाना है और बैक जाने के बाद आपको आपके जो फिंगरप्रिंट है जो वर्क नहीं कर रहा है वहाँ पर आपको आपकी लॉक सिक्योरिटी में जाना है, उसका फिंगर। दोस्तों बैक करने के बाद लॉक एंड स्क्रीन पासवर्ड पर आपको जाना है, मैनेज फिंगरप्रिंट पर क्लिक करना है, जो भी आपका पासवर्ड है वो आपको यहाँ टाइप कर देना है और जो भी आपको फिंगरप्रिंट ऐड करना है वो आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। तो आप देखेंगे कि आपका जो फिंगरप्रिंट है वो ऐड होने वाला है और ये ऐड हो गया। तो फ्रेंड्स ये ऐड सक्सेसफुली आ गया और अगर फिर भी काम ना करे तो जो आपके पुराने हैं उनको आप यहाँ से रिमूव कर सकते हैं। तरीके से आपका फिंगरप्रिंट वर्क करने लगेगा। इन सभी तरीकों से अगर आपका फिंगरप्रिंट वर्क ना करे तो एक सॉल्यूशन और है आपके पास, आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना है। दोस्तों अगर इन कारणों से भी आपका जो फिंगरप्रिंट वर्क ना करे तो आपको प्ले स्टोर पर जाना है, वहाँ से एक एप्लीकेशन आपको डाउनलोड कर लेना है। उस एप्लीकेशन का नाम है fingerprint action quick action, Q U I C K quick action app को आपको आपके मोबाइल पर इंस्टॉल कर लेना है। जो फर्स्ट ऑप्शन है फ्रेंड्स उसी को आपको इंस्टॉल करना है। उससे आपका जो मोबाइल है फिंगरप्रिंट वो प्रॉपरली वर्क करने लगेंगे। जैसे आप उसको ओपन करेंगे तो आपको ऐसा पेज दिखेगा, उस पर आपको जो क्विक एक्शन है उस पर आपको क्लिक, क्लिक करके रखना है। जैसे ही आप ऑन करेंगे फ्रेंड्स आप देखेंगे आपका फिंगरप्रिंट प्रॉपरली वर्क कर रहा है। तो फ्रेंड्स ये किसी भी मोबाइल का अगर फिंगरप्रिंट फिजिकली डैमेज है तो उसके लिए आपको उसको चेंज करना पड़ेगा, रिप्लेस करना पड़ेगा फिंगरप्रिंट पैड। लेकिन अगर कोई सॉफ्टवेयर इशू है, कोई वाटर इशू है, ऑयल से रिलेटेड कोई इशू है तो वो इन सभी मेथड से वो सॉल्व हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये वीडियो आपको कैसा लगा है, अगर वीडियो आपको यूज़फुल लगा है तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें। और फ्रेंड्स अगर पहली बार आप मेरे चैनल Knowledge Point पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि ऐसे यूज़फुल वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलता रहे। तो फ्रेंड्स मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat, thank you for watching.